बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Flavourful. अगर आप healthy and tasty food recipe सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज आपसे Zinger Burger की रेसिपी शेयर करूंगी। KFC के Zinger Burger से भी अच्छा और बेहतरीन बर्गर घर पर बनाएं। बहुत इजी है, क्रम्स कैसे बनते हैं, क्रिस्पी कैसे होता है, रेसिपी गौर से देखिए। आइए स्टार्ट करते हैं। चिकन 250 ग्राम इस तरह से कट किए हुए Zinger के लिए इस तरह से चिकन पीस को कट कर लें। किचन हैमर से इस तरह कर लें ताकि सब जगह से बराबर हो जाए। अब चिकन में सबसे पहले हम डालेंगे हरी मिर्च दो अदद, बारीक पीस लें। इसमें जाएगा ginger garlic paste half teaspoon, नमक हस्ब ज़रूरत, सुर्ख मिर्च half teaspoon, baking soda two pinch, Chinese salt half teaspoon, mustard paste half teaspoon. इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें। मिक्सिंग के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे विनेगर। विनेगर इसमें जाएगा टू टीस्पून। ये चिकन को गलने में मदद देगा और बहुत अच्छा juicy chicken तैयार होगा। अब हम इसको मैरिनेट करके दो घंटे के लिए रख देंगे। दो घंटे हो चुके हैं। अब इसके क्रम्स बनाने के लिए मैदा लेना है। मैदा जो हमने लिया है वो है तीन कप। मैदे में हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर जाएगा, हाफ टी स्पून नमक। मिक्स करें। क्रम्स के लिए मैदा रेडी है। चिकन के पीस पर कोटिंग करनी है। इस तरह से पीस उठाकर मैदे में डालें। इस तरह से फिंगर से प्रेस करना है। अच्छी तरह मैदा सब जगह लग जाए। हमें लेना है चिल वाटर। इस पीस को हम डालेंगे चिल वाटर में, डिप करना है। उसके बाद फिर मैदे की कोटिंग करनी है। इस तरह से करना है। अच्छे क्रम्स के लिए आपको दो से तीन बार चिल वाटर में डिप करना है। मैदे में कोटिंग करनी है अच्छी तरह। मैदा ऊपर डाल कर दबाना है और जैसा कि ये क्रम्स बन गए हैं, ये देखिए क्रम्स कितने ज़बरदस्त बने हैं। अब ये फ्राई होकर बहुत अच्छे लगेंगे क्रम्स। ये हमारे सारे पीस रेडी हो चुके हैं। अब हमें कर लेना है फ्लेम ऑन और कढ़ाई में डालना है ऑयल। ऑयल इतना डालना है कि आपके पीसेस Zinger के डीप फ्राई हो जाएं। ये ऑयल रेडी है। अब Zinger के पीस डीप फ्राई करेंगे। ये तकरीबन पंद्रह मिनट में डीप फ्राई होंगे। फ्लेम मीडियम टू लो रखना है ताकि अंदर से कच्चे ना रहें और ऊपर से भी अच्छा सा कलर आए। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। गोल्डन सा प्यारा कलर आ चुका है। खुशबू ज़बरदस्त आना स्टार्ट हो गई है। ये देखिए कलर भी बहुत अच्छा है और क्रम्स भी बहुत अच्छे बने हैं। इस तरह आपको अब निकाल लेना है। अब हमें करना है बर्गर के लिए अंदर की फिलिंग तैयार। हाफ कप बंद गोभी बारीक चॉप कर लें और मायोनीज फाइव टेबल स्पून, काली मिर्च हाफ टी स्पून, नमक हस्बे ज़रूरत डालिए और मिक्स करें। ये हमारी Zinger Burger के अंदर की फिलिंग रेडी है। ये है हमारे ब्रेड। ब्रेड आपने ताज़ा लेने हैं। ब्रेड ताज़ा होंगे तो ज़्यादा मज़ेदार लगेगा बर्गर। वन साइड पर हम मायोनीज और बंद गोभी वाली फिलिंग लगाएंगे और सेकंड पर केचप लगाएंगे। ये सलाद पत्ता लगाएं इस तरह से, बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहा है। ग्रीन ग्रीन Zinger का ये क्रिस्पी और क्रंची क्रम्स वाला पीस रखें। ये खूबसूरत सा Zinger Burger रेडी है।
बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। आप भी Zinger Burger घर पर बनाएं, केएफसी जाना भूल जाएं। आज की वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।